आपकी बॉडी में ऑक्सिडेटी स्ट्रेस हो जाती है और इस समय आपकी बॉडी को आंटी ओक्सिडेंस की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है और ये आंटी ओक्सिडेंस होते हैं वाइटमिन A, C, E, सिलीनियम और जिंक आप अपनी डायेट में अगर शुगरी फूड और फ्राइट फूड कम कर देंगे तो इन एलमेंस का एफेक्ट और भी ज्यादा हो जाएगा healthy fats भी आपको इस oxidative stress को बीट करने में help करते हैं healthy fats मतलब omega 3 fats इसके साथ आप coconut oil, good quality olive oil, virgin organic olive oil का इस्तबाल में कर सकते हैं last but not the least let's talk about adaptogen herbs adaptogen herbs help normalize your body response to stress and the two herbs are Indian ginseng, matlab ashwagandha और tulsi जो घर घर में अवैलिबल है in addition to this मैं सजेस्स करूंगी रात को सोने से पहले आप chamomile tea पीजे जिससे आपकी बोडी में inflammation कम हो जाती है और आपकी बोडी में कामनेस लाती है I hope इस information से आप सब का फायदा हो अगर आपको और किसी topic के बारे में जादा information चाहिए तो please comment section में अपना comment जरूर छोड़ियेगा Till then, please remember, health is a choice, make it हमारे और नए अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करे हमारा चैनल और प्रेस करें बैल आइकन ताकि कोई वीडियो मिशना हो हुआ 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 है